गाइस चलिए मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ अपने ऑनलाइन क्लास का setup. This is Pranav Kumar and you are watching Ghoomakar. Ghoomakar के इस ब्लॉग में आपका स्वागत है। आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यार इतना वीडियो इंटरेस्टिंग लाते रहता हूँ यार, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। चलो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मैं ऑनलाइन क्लासेस कैसे लेता हूँ, मेरा ऑनलाइन क्लासेस का क्या सेटअप है। मैं डिटेल सारे इक्विपमेंट का आपको बताऊंगा। ये सारा इक्विपमेंट आपको जो मैं यूज़ करता हूँ ऑनलाइन क्लासेस सेटअप में, इसका सारा मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अपने फ्रेम से। मैं तीन फ्रेम सेटअप किया हूँ। One frame is for editing, another frame for मतलब जो दूसरा है वो फ्रेम मैं यूज करता हूँ for online classes digital mode, and third frame मेरा रहता है व्हाइट बोर्ड, जो स्टूडेंट व्हाइट बोर्ड में पढ़ना चाहते हैं मैं व्हाइट बोर्ड पर कैरी ऑन करता हूँ। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अपने फर्स्ट सेटअप से, जो आप मेरे बैकग्राउंड पर देख रहे हैं, ये एडिटिंग वर्क होता है। मैं चलिए इसको डिटेल से इक्विपमेंट को सारा दिखाता हूँ। तो ये है हमारा पीसी, एलजी का बहुत अच्छा ही Monitor है। आ, इसका मतलब लेंथ बहुत अच्छा है, मतलब इस पर कोई भी वीडियो चलाइए, एचडी मोड पर चलाइए, वन एक थाउजेंड एटी पी पर चलाइए, मतलब ये स्क्रीन कभी भी फटता नहीं है। ये डेस्कटॉप के लिए, Monitor के लिए सबसे बेस्ट Monitor है, डेस्कटॉप है। और जस्ट अगर इसके नीचे आते हैं तो मेरे पास है JBL का स्पीकर, बहुत ही बेहतरीन JBL का ये स्पीकर है। इसका साउंड बहुत अच्छा है और मैं इसको यूज करता हूँ आउटबोर्ड्स कभी कदार कुछ मूवीज़ के लिए या एडिटिंग वर्क मैं करता हूँ तो, तो इसी पे करता हूँ। लेकिन साउंड का कभी ज़रूरत पड़ता है, कभी मूवी देखता हूँ या कोई भी चीज़ देखता हूँ तो मैं इसका यूज करता हूँ, जिससे आवाज़ क्वालिटी इसका आता है। अगर इसके जस्ट नीचे मैं आता हूँ तो मेरे पास एक बेहतरीन सा KeyBoard, और आप देख सकते हैं कि ये KeyBoard मेरा बेहतरीन इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें लाइटिंग है, KeyBoard लाइटिंग है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरफ ब्लू है, ग्रीन है और इधर जाकर रेड है। ये जेब्रोनिक कंपनी का है, इसका भी डिटेल मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और जितना भी इक्विपमेंट का मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका टोटल रिव्यू, मतलब इसके बारे में ये कैसे काम करता है, कैसे सेटअप डेवलप होगा, सारा डिटेल जो है वो आपको डीजी भारत में आपको अवेलेबल हो जाएगा। आप डीजी भारत में जाकर उसको देख सकते हैं कि कैसे सेटअप को इंस्टॉल करें। अनबॉक्सिंग के वीडियो हमारा सारा उसमें आते रहता है। मेरा फ्रेंड है, मेरा पार्टनर है, वो अनबॉक्सिंग का वीडियो लाते रहता है। और ये मैं इसलिए उसका नाम ले रहा हूँ क्योंकि ये जो बगल में मेरे पास जो सीपीयू है ये इनबिल्ट सीपीयू है। जो जो बंदे इसका नॉलेज अच्छा रखते होंगे उनको पता है कि ये सीपीयू खरीदा नहीं गया है, ये बिल्ड किया गया है। और डीजी भारत चैनल पर जो मेरा दोस्त है जो वीडियो बनाता है वो मुझे इनबिल्ड करके ये सीपीयू प्रोवाइड किया है। वो मुझे ज़रूरत था तो मैंने उससे ही Monitor, KeyBoard, JBL और ये इस बेसिकली ये सीपीयू मैंने उससे मंगवाया है।
तो ये मेरा फर्स्ट फ्रेम है, एडिटिंग फ्रेम है, जहाँ पर मैं बैठकर ghoomakar का सारा एडिटिंग करता हूँ। ऑनलाइन क्लासेस का कोई भी मोड का सेटिंग करना हो, पीपीटी प्रेजेंटेशन बनाना हो या कुछ भी करना हो तो मैं इसका यूज करता हूँ। और ये मेरे पास रिलैक्सिंग चेयर जिस पर बैठ कर मैं तमाम सारा काम करता हूँ, दिन भर का सारा वर्कआउट करता हूँ। जो जब भी मुझे काम समय मिलता है तब मैं बैठ कर ये सब काम करता हूँ, एडिटिंग वर्क या सारा डिटेल वर्क करता हूँ। और जस्ट अगर बगल में आप ये देख रहे होंगे तो मेरे पास एक माइक है, ये नॉइज़ कैंसिलेशन माइक है। नॉइज़ कैंसिलेशन का मतलब कि जब भी आपको मान लीजिए दूसरे रूम से, मतलब ये फ्लैट है तो फ्लैट के दूसरे रूम में कोई दोस्त आपका आ गया या कोई पार्टी शार्टी कर रहा है और आपको है कि आप ये इसको काम करना चाह रहे हैं, तो आप इसके अपने मतलब मतलब आप अपने पास इसको लगा सकते हैं माउथ पास। कि ये जो माइक है नॉइज़ कैंसिलेशन माइक है, इसको आप अपने पास एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे चाहे आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं और आप इसमें अपना वॉइस को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये कंपनी है मैनो करके कोई कंपनी है, इसका भी डिटेल आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डीजी मतलब इसमें मिल जाएगा, इसमें डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल मिल जाएगा। और बहुत बेहतरीन ये माइक है जिसका मैं यूज़ करता हूँ हमेशा ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए। बहुत सारे ऐसे गायकार भी होते हैं जो इस माइक का यूज़ करते हैं अपने वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए। इससे बहुत ही सॉफ्ट, सबसे बड़ा बात है ना कि बहुत सॉफ्ट साउंड निकलता है। तो मैं इसको इस तरह से एडजस्ट कर देता हूँ, इस तरह से एडजस्ट कर देता हूँ जिससे मेरा स्पेस बच जाता है। तो दोस्तों ये था मेरा एडिटिंग का सबसे पहला फ्रेम जो मैं आपको दिखाया कि मैं कभी भी एडिटिंग वर्क करता हूँ या कुछ भी करता हूँ तो मैं ऐसी एडिटिंग टेबल पर बैठ के करता हूँ, सारा एडिटिंग वर्क करता हूँ। ये है मेरा पहला फ्रेम। चलिए मिलते हैं दूसरे फ्रेम में जहाँ पर मैं ऑनलाइन क्लास डिजिटल मोड के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लेता हूँ। देखिए ये मेरा छोटा सा टेबल है जिसमें आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एशियार कंपनी का लैपटॉप है, ये पेन टेबलेट है वैकॉम का, और ये मेरे पास डिजिटल पेन है, ये भी वैकॉम का है। और सबसे अच्छी बात है कि ये आगे से ब्लैक है और पीछे से रेड है, तो बहुत ही अट्रैक्टिव कलर लगता है। इसको मैं सेटअप हमेशा रखता हूँ अपने लैपटॉप के साथ, लैपटॉप और पेन टैबलेट मैं हमेशा साथ रखता हूँ। ये मेरा क्लास डिजिटल प्लेटफॉर्म पर चलता है और मैं इसके लिए यूज़ करता हूँ ring light. Ring light proper light के लिए, जब आपके रूम में प्रॉपर लाइट कनेक्शन नहीं होगा तो आपको एक रिंग लाइट यूज करना होता है जिससे आपके फेस पर प्रॉपर लाइट आ सके। और फिर मैं कैमरा का भी यूज करता हूँ, जो कैमरा आप देख सकते हैं ये कैनन का है, डीएसएलआर है, ये डीएसएलआर है कैनन का, जिसका आपका डिटेल लैपटॉप, पेन टैबलेट और कैमरा या रिंग लाइट का मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इस सारे सेटअप का अगर आप डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप डीजी भारत में जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर फुल ऑन बताया गया है कि किस तरह से लैपटॉप और पेन टैबलेट का आप सेटअप इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसे ऑनलाइन क्लासेस को ले सकते हैं। तो ये मेरा टोटल सेटअप है जो आप देख सकते हैं। एक छोटा सा मैं टेबल यूज कर रहा हूँ, छोटा सा चेयर यूज कर रहा हूँ, एक वाटर बॉटल रखा हूँ, मास्क रखता हूँ जब बाहर जाता हूँ तो, पेन टैबलेट का यूज करता हूँ, पेन का यूज करता हूँ जिससे मैं पीपीटी प्रेजेंटेशंस जब मैं बनाता हूँ। यहाँ पर ग्रीन पर्दा भी था, मैंने इसको अभी हटा दिया हूँ क्योंकि वो गंदा हो गया है, वो आ जाएगा। उसके हेल्प से मैं क्या करता हूँ कि जितना भी पीपीटी प्रेजेंटेशन है उस पर ड्रॉ करता हूँ। मैं बच्चों को डिजिटली प्लेटफॉर्म पर सारे टॉपिक को समझाता हूँ ऑनलाइन क्लास में, जैसे अनअकैडमी, बायजू, ये सब क्लासेस में जैसे ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट होता है। तो ये मेरा टोटल सेकंड फ्रेम है, दूसरा फ्रेम है जिसमें मैं सारा ये यूज करता हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे मार्कर है और ये यूज आता है व्हाइट बोर्ड पर, जो कि मेरा थर्ड फ्रेम है। तो चलिए थर्ड फ्रेम की ओर। ये है मेरा व्हाइट बोर्ड जिसमें मैं क्लासेस को ऑनलाइन कंडक्ट करता हूँ with the help of laptop and camera. लेकिन इसके लिए जो मैं कैमरा यूज करता हूँ, मैं आपको दिखाना चाहूँगा जस्ट कि ये कैमरा जो मैं यूज करता हूँ ये WebCam यूज करता हूँ। देखिए दोस्तों, मेरे सामने ये WebCam है, C two seventy H D webcam है, ये सेवन ट्वेंटी पी है। इसका जो सेटअप इंस्टॉल मैं करता हूँ, सीधा मैं लैपटॉप पर इंस्टॉल करता हूँ, क्योंकि इसका जो लाइव क्लासेस जो कंडक्ट होता है इसके थ्रू से WebCam को मैं लैपटॉप से कनेक्ट करके फिर बोर्ड पर चला जाता हूँ। और आपको मैंने अभी जस्ट दिखाया था कि मेरे पास मार्कर है, तो मार्कर का यूज करके बोर्ड पर जब मैं लिखता हूँ तो मैं इस कैमरा का यूज करके बोर्ड का जितना प्रेजेंटेशन है उसको मैं दिखाता हूँ, जिससे ये ईजिली कैप्चर हो जाता है बोर्ड पर। और ये कैमरा सबसे बेहतरीन कैमरा है, इसका भी डिटेल रिव्यू आपको डीजी भारत पर मिल जाएगा और इस प्रोडक्ट का लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जाकर मिल जाएगा। बेहतरीन कैमरा है, आप इसका कैमरा भी यूज करके आप बोर्ड पर सेटअप कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर पीपीटी पर नहीं पढ़ाना चाहते हैं, डायरेक्ट बोर्ड पर पढ़ाना चाहते हैं। बहुत बच्चे भी बोर्ड पर पढ़ना चाहते हैं, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, एक व्हाइट बोर्ड रखना है और एक आपको लॉजिटेक का ये कैमरा आप यूज कर सकते हैं और एक आपको लैपटॉप चाहिए जो कि मैंने आपको दिखाया, और एक आपको वाईफाई चाहिए। ये वाईफाई मैं ले रखा हूँ एयरटेल का, जिसमें मुझे ये जो राउटर मिला है वो नोकिया का मिला हुआ है। राउटर मुझे जो मिला है वो एयरटेल का मिला है, नोकिया का राउटर है। एयरटेल का मैंने भरा रखा है क्योंकि एयरटेल बहुत अच्छा सर्विस दे रही है मेरे एरिया में। मेरे एरिया में अभी तक जियो नहीं आया है, इसलिए मैंने एयरटेल का ले रखा है। मुझे करीबन अट्ठाईस सौ पड़ा था, अट्ठाईस सौ पड़ा था, जिसमें मुझे सेटअप बॉक्स मतलब राउटर मिल गया और थ्री मंथ का प्लान मिल गया, जिससे मैं ऑनलाइन कंडक्ट किया। और जितने महीना मतलब तीन महीना जैसे ख़त्म हुआ तो उसके बाद मैं सिक्स हंड्रेड का पैक परचेज करता हूँ, जिसमें five M B P S speed मुझे मिल जाता है। वो बेहतरीन होता है आपके online class setup के लिए। तो ये मेरा तीसरा सेटअप था जो मैं बोर्ड पर दिखाना चाहता हूँ। बहुत बच्चे हैं कि बोर्ड पर समझते हैं, उनको पीपीटी प्रेजेंटेशन या डिजिटल बोर्ड पर बात समझ में नहीं आता है। क्वेरी आता है कि सर आप बोर्ड पर, पहले मैं बोर्ड पर पढ़ाता था फिर डिजिटली पढ़ाने लगा, तो बहुत बच्चा का ये क्वेरी आने लगा कि नहीं सर आप बोर्ड पर ही कैरी ऑन कीजिए, क्योंकि मुझे ज़्यादा बात आपका बोर्ड पर समझ में आता है, क्योंकि आपका फिजिकल मूवमेंट दिख सकता है मुझे इस क्लास में। तो मैं बोर्ड का भी यूज करता हूँ जब जैसा बच्चा बोलते हैं। ये तो थर्ड फ्रेम है और मैंने अभी जस्ट आपको बताया कि बोर्ड, एक WebCam का कैमरा Laptop, Ring Light मैं यूज करता हूँ। और जो मेरा सेकंड फ्रेम है, अभी आप जो मैंने आपको अभी दिखाया कि मेरा जो सेकंड फ्रेम है, और सेकंड फ्रेम में कुछ नहीं, फिर से वही लैपटॉप, सिर्फ extra pen tablet, ring light और कैमरा का कभी ज़रूरत होता है तो यूज करता हूँ। एक चीज़ कॉमन है, मैं आपको कॉमन क्या दिखाना चाहता हूँ, जैसे मेरे पास ये जो सेटअप है ऑनलाइन डिजिटल मोड वाला और एक मेरे पास जो ब्लैक बोर्ड का सेटअप है, इसमें कुछ कुछ इक्विपमेंट है जो आपको कॉमन मिलेगा। जैसे Ring Light आपको दोनों तरफ, मतलब इधर वर्क करो चाहे उधर वर्क करो, दोनों तरफ सेम यूज होगा। लैपटॉप सेम यूज होगा, कैमरा भी सेम यूज होगा। बस अंतर क्या आता है कि जब डिजिटली पढ़ाना होता है तो मैं पेन टैबलेट का यूज करता हूँ, डिजिटल पेन, डिजिटल बोर्ड का यूज करता हूँ, जिससे मैं पीपीटी प्रेजेंटेशन ग्रीन पर्दा पर जाकर दिखाता हूँ, डिजिटल बोर्ड को दिखाता हूँ, डिजिटल प्रेजेंटेशन करता हूँ पेन टैबलेट के थ्रू, और वहाँ पर वाइट बोर्ड के थ्रू करता हूँ। अंतर बस इतना है कि यहाँ पर मैं वाइट बोर्ड लेता हूँ और यहाँ पर पेन टैबलेट का यूज करता हूँ और ग्रीन पर्दा का यूज करता हूँ। बस यही डिफरेंसेस है जिसमें मैं अपने पीपीटी प्रेजेंटेशन को दे सकता हूँ। तो ये भी बहुत बच्चों को अच्छा लगता है, बहुत बच्चों को ये बोर्ड सेटअप भी अच्छा लगता है। तो ओवरऑल मैं दिखा दूँ मेरे दोस्तों कि मेरा जो सेटअप है, मैं अपने रूम के कॉर्नर में आ गया हूँ। तो मैं फिर से बता दूं कि वो जो मेरा पहला सेटअप है, फर्स्ट वन सेटअप है, आप इसका सामने देख सकते हैं कि किस तरह से मैं सेटअप इंस्टॉल कर रखा हूँ। यहाँ पर जितना भी एडिटिंग वर्क है मेरा, सारा एडिटिंग वर्क यहाँ पर बैठ के होता है। और जब मुझे पीपीटी प्रेजेंटेशंस और ऑनलाइन अनअकैडमी की तरह या बैजू की तरह, जब जिस भी प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन जैसे बच्चे पढ़ते हैं, स्टडी आईक्यू में पढ़ते हैं, बहुत सारे ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें पीपीटी के थ्रू पढ़ते हैं, तो मैं वो काम वहाँ पर बैठ के करता हूँ। और जब बच्चों को मतलब वाइट बोर्ड पर पढ़ना होता है तो मैं, मैं ये फ्रेम में आ जाता हूँ। मतलब आप इस रूम में, एक सिंगल रूम में one two three three frame setup करके आप सब काम एक रूम में सेटअप कर सकते हो। लेकिन एक चौथा फ्रेम भी है जो आपने वीडियो में देख रखा होगा कि बेड लगा हुआ है। ऑब्वियसली मेरे दोस्तों, क्योंकि बहुत सारा हेक्टिक वर्क हो जाता है, कभी मैं ऑफिस से काम करके आता हूँ और तुरंत मुझे इस टेबल पर आके बैठना होता है, तुरंत एडिटिंग करना होता है और फिर तुरंत जाकर मुझे बोर्ड पर पढ़ाना होता है। तो बहुत हेक्टिक शेड्यूल होने के कारण आपको पता है दोस्तों कि थकान बहुत ज़्यादा हो जाता है। और मैं ऑफिस भी जाता हूँ, जैसा कि आपको पता है कि मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉई हूँ, तो अप डाउन करता हूँ तो थक भी जाता हूँ, जिसके कारण मैं बेड भी लगा रखा हूँ कि यहीं पर सो जाना, यहीं आराम कर लेना है, खाना यहीं पर सब आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहीं पर खाना है, यहीं पर पढ़ाना है, यहीं पर ज़्यादा टाइम मुझे पढ़ाना है पर देना है। तो यही है हमारा setup in one room, three frame, one for editing, one for online digital work and one is white board use. पर मैं आपको एक Ring Light का काम करने का फंक्शन एक बताता हूँ जिसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगा। मतलब आप एक Ring Light से डिजिटल क्लास और व्हाइट बोर्ड क्लास भी ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, Ring Light का अगर आप यूज़ करते होंगे तो व्हाइट बोर्ड पर रिफ्लेक्शन पड़ने के कारण रिंग यूज़ हो जाता है, जिसके कारण आपका बोर्ड कवर हो जाता है और आपको दिक्कतें फेस करने की प्रॉब्लम हो सकती है। तो मुझे भी फेस हुआ था, मैंने कुछ इसका तरकीब निकाला जो कि मैं आपको अपने इस वीडियो में दिखाता हूँ। तो आप देखिए, एक्चुअली जब है, जो आप व्हाइट बोर्ड पर जब पढ़ाएंगे तो आपका रिंग लाइट अगर ऐसे रहता है तो आपको ये फ्रेमिंग बोर्ड पर दिखेगा। जैसे हो सकता है कि आपको इस एरिया से बहुत प्रॉब्लम होगा, कवर करने में दिक्कत होगा अगर रिंग लाइट ऐसे यूज हो रहा है तो। कभी भी रिंग लाइट को बोर्ड की तरफ फेस ना करें। इसको क्या करें कि इसको रिंग लाइट को आप टर्न कर दें अपोजिट डायरेक्शन में। अपोजिट डायरेक्शन में टर्न कर देंगे तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि इसके जो रिफ्लेक्शंस होंगे बहुत तगड़ा रिफ्लेक्शन होगा। अगर आपका दीवार वाइट बोर्ड से पेंटेड है तो, तो बहुत ही मज, मतलब मस्त रहेगा, क्योंकि उसमें वाइट बोर्ड का आपको पता है कि वाइट दीवार अगर पेंटेड होता है तो उस पर उसका रिफ्लेक्शन बहुत ही अच्छा आता है। आ, अगर नहीं भी है तो इससे भी काम चल जाएगा। तो मेरा थोड़ा सा पिंक है, लाइट पिंक है, इसके कारण भी मेरा हेल्प मिल जा रहा है और मैं इसका रिफ्लेक्शन का यूज करते हुए बोर्ड पर आ रहा हूँ। अब आप देख सकते हैं कि कोई भी मतलब राउंड सर्किल आपको मेरे बोर्ड पर नहीं दिखेगा और जो प्रेजेंटेशन मेरे पूरे व्हाइट बोर्ड का है आप पूरा बोर्ड यूज कर सकते हैं। मतलब दिस कॉर्नर से दिस कॉर्नर पूरा कॉर्नर आप यूज कर सकते हैं, कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और स्टूडेंट को भी क्लास देखने में इशू नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं व्हाइट बोर्ड मेरा ऐसे है और रिंग लाइट क्या है, उल्टा है। मैं क्या कर रहा हूँ, रिफ्लेक्शन का यूज कर रहा हूँ। और फ़ायदा क्या मिल जा रहा है कि जब मैं ऑनलाइन क्लासेस लेता हूँ तो उसमें मुझे फेस को दिखाना होता है, ओनली फेस। तो ये रिंग लाइट मेरे फेस पर पड़ता है, फेस पर पड़ने से क्या होता है कि मेरा फेस दिखता है बच्चों को और फिर पीपीटी में मैं जो प्रेजेंट करता हूँ तो बच्चे वो प्रेजेंटेशन मेरा देखते हैं और फिर यहाँ पर स्मूथ क्लास चलता है। मतलब आपको कोई भी सेटअप को डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब रिंग लाइट को सिर्फ ऐसे कॉन्स्टेंटली आप खड़े रखिए, हमेशा व्हाइट बोर्ड इधर रहेगा, यहाँ व्हाइट बोर्ड पर पढ़ाइए, यहाँ पर डिजिटल बोर्ड है, डिजिटल बोर्ड से पढ़ाइए। कैमरा का सेटअप परमानेंटली ऐसे रहेगा, रिंग लाइट का सेटअप ही परमानेंटली रहेगा। रिंग लाइट जो मैं यूज कर रहा हूँ D R L one eight H, ये आपको अमेजोन पर मिल जाएगा और इसका डिटेल व्यू आपके digital Digi Bharat sorry Digi Bharat में आपको मिल जाएगा रिव्यू कैसे इसको सेटअप करें। मतलब जो भी इक्विपमेंट मैं यूज कर रहा हूँ इस रूम में, इसका डिटेल अनबॉक्सिंग और रिव्यू सेटअप आपको डीजी भारत में मिल जाएगा। और जितना भी इक्विपमेंट है इसका सारा लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको मिल जाएगा। तो ये है हमारा टोटल फ्रेमिंग इन फ्रेम। और मैं आपको इस कॉर्नर से भी दिखा सकता हूँ जहाँ से मैं एंटर करता हूँ रूम में। आप देख सकते हैं मेरे दोस्तों कि ये मेरा सेटअप है। घुसते साथ ही यही यहाँ पर डिजिटल पढ़ाई, एडिटिंग का work, resting chair, camera, ring light, laptop, pen tablet और ये सब कुछ चीज़ें। एक स्टैंड है जिसमें मैं WebCam सेट करता हूँ। मैंने आपको बताया ना कि ये जो मेरा WebCam है, जो WebCam है ना, इसको मैं वहाँ पर इंस्टॉल करता हूँ। उसको कैसे इंस्टॉल करता हूँ, जब मुझे कैमरा का ज़रूरत नहीं होता है, जो कैनन कैमरा है, मतलब हम नहीं चाहते कि इसको ज़्यादा यूज करें, तो मैं यहाँ इसको इसको रिप्लेस कर देता हूँ, इसके जगह पर ये खड़ा कर देता हूँ और इस पॉइंट पर मैं फिट कर देता हूँ आपका अपना WebCam बोर्ड की ओर। तो ये बोर्ड की ओर फिट हो जाता है। एक स्टैंडर्ड हाइट है इसका, स्टैंडर्ड हाइट है जिससे मेरा बोर्ड को मैच हो जाता है और आ, मेरा भी हाइट है जो यहाँ पर डिस्टेंस अच्छा बन पाता है और मैं क्लासेस को कंडक्ट कर लेता हूँ इसी तरह से।
आपको वादा किया था कि मैं आपको ऑनलाइन क्लासेस का सेटअप दिखाऊंगा। मैंने पहले भी डिसाइड किया था कि मैं दिखाऊं, लेकिन उस समय मेरा सेटअप बहुत अच्छा ढंग से मतलब प्रिपेयर नहीं था, बहुत ही बेकार ढंग का था। तो मैंने सोचा कि आज सेटअप को इंस्टॉल किया हूँ, मतलब थोड़ा सा आज रिस्ट्रक्चर किया हूँ, और मैंने फिर सोचा कि जल्दी से मैं अपने यूट्यूब फैमिली को शेयर करूँ, ghoomakar फैमिली को शेयर करूँ। आप इस तरह से बहुत प्यार देते हैं, मेरे वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, बहुत मनोबल आप मेरा बढ़ता है। आप लोग इतना प्यार देते हैं, तो मैंने सोचा कि मैं जो भी नया काम करूँगा मैं उस सेटअप को आपको दिखाऊँगा। मतलब इससे मुझे इंक्रेजमेंट मिलता है, मोटिवेशंस मिलता है, क्योंकि आप मुझे बहुत सपोर्ट करते हो। और मैं आपसे यही आशा करता रहूँगा कि आप मुझे बहुत सपोर्ट करें, मुझे प्यार देते रहें, मेरे वीडियो को देखते रहें, लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें। दोस्तों सब्सक्राइब प्लीज़ करें, कि सपोर्ट करें, क्योंकि मोटिवेशंस मिलता है। और तमाम मेरा जो सेटअप है एक रूम में मैंने आपको दिखाया। अगर आप भी क्लासेस इंस्टॉल करना चाहते हैं, क्लासेस पढ़ाना चाहते हैं, तो आप भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका डिटेल रिव्यू अनबॉक्सिंग आपको डीजी भारत में मिल जाएगा। और जितना भी इक्विपमेंट मैं यूज करता हूँ मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक अवेलेबल हो जाएगा। तो keep on watching, keep on smiling, take care. This is Pranav Kumar signing off from Ghoomakar. Thank you so much, thank you for watching.